हेलो ट्रेडर्स, तो कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका फिर से नए Market Analysis video में। तो दोस्तों भी आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे फ्राइडे के लिए निफ्टी और बैंक निफ्टी में हमारे पास क्या व्यू रहेगा, है ना, कौन से लेवल्स पे कहाँ पे हम बाय और सेलिंग का प्लानिंग कर सकते हैं, तो वो आज के इस वीडियो में देखेंगे। साथ ही में आज हमारा दिन कैसा रहा, क्या आज का हमारा व्यू था, तो उसके ऊपर भी थोड़ा सा यहाँ पर डिस्कस करेंगे और साथ में कुछ दो स्टॉक के ऊपर यहाँ पर लेवल्स भी वहाँ पे आपको प्रोवाइड कर दूंगा कि कहाँ पे हम एक बाय सेल का वहाँ पे मूड बना सकते हैं। तो चलिए अभी बिना टाइम वेस्ट किए चार्ट की ओर चलते हैं, वहाँ से एनालिसिस स्टार्ट करते हैं हमारा। तो देखो अभी आपके सामने यहाँ पर निफ्टी फिफ्टी का चार्ट यहाँ पर लगा हुआ है पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम के ऊपर। तो सबसे पहले देखो मोमेंटम की अगर बात करें तो आज बहुत ही शानदार मोमेंटम यहाँ पर रहा, वन साइड ट्रेंडिंग, एक गैप अप ओपनिंग के बाद ही जो एक एक्सपेक्टेशन नहीं था कि अगर गैप अप आएगा और उसके साथ मतलब वो सस्टेन कर पाएगा, मतलब सीधे सीधा भागने लगेगा, है ना, वो एक एक्सपेक्टेशन नहीं थी। परंतु कल अगर आपने देखा होगा कि हमारा एक व्यू था पॉजिटिव साइड का कि हमें पॉजिटिव ही ट्रेड लेना है, परंतु क्या एक्सपेक्टेशन नहीं था कि एक गैप अप ओपनिंग के बाद मतलब वहीं पर ही आधा घंटा ये ऐसा रुक के सीधा ऊपर भागने लगेगा, वो एक्सपेक्टेशन नहीं था। पहले सोचा था कि भैया यहाँ कहीं खुलेगा, यहाँ पर एक मतलब छोटा सा फॉल लेके सपोर्ट एरिया के आसपास आके एक स्ट्रक्चर जो है उसका है उसके हिसाब से मतलब वो पूरा करके सर्कुलर और उसके बाद वो आगे रनिंग कर सकता है। और ऑल टाइम हाई की भी यहाँ पर एक्सपेक्टेशन थी, जो आपको एक कहा था कि मतलब टारगेट भी मैंने आपको कहा था कि अगर इसके ऊपर अगर मान लो गैप अप ओपनिंग होती है तो कैसे ट्रेड करना है, वो आपको मैंने यहाँ पर क्लियरली जो मतलब ड्रॉ करके यहाँ पर मैंने समझा था एकदम आसान भाषा में कि जो एक मतलब कैसे यहाँ पर ट्रेड प्लान करना है, वो अगर गैप अप ओपनिंग होती है, साइड होती है, इसके ऊपर होती है ओपनिंग या इसके नीचे ओपनिंग होती है, तो कैसे क्या करना था वो पूरा आपको मैंने यहाँ पर समझाया था। तो अभी यहाँ पर फिर से डिटेल्स में जाके जाने का ज़रूरत नहीं है मेरे ख्याल से। अगर वो आपने वीडियो देखा होगा तो आपको पता होगा, क्योंकि यहाँ पर एनालिसिस ही हमारा ऐसा है कि यहाँ पर सिर्फ लेवल्स देने का मतलब कोई हमारा मतलब या मकसद नहीं रहता है कि यहाँ पर फटाफट आओ और लेवल्स या जो भी है यहाँ पर आपको बस समझा दूँ कि यहाँ इसके ऊपर बाय इसके नीचे सेल, तो वो हमारा मकसद नहीं है। यहाँ पर प्योर आपका सिखाने का मतलब है मेरा, और कैसे ट्रेड क्या प्लानिंग करना है एकदम आसान भाषा में। अगर आप देखते हो कि डेली वीडियो तो आपको यहाँ पर पता होगा कि एक छोटे बच्चे को जैसे हम समझाते हैं वैसे ही हम यहाँ पर एनालिसिस करते हैं, ना कि बाकियों की तरह अगर मतलब जानबूझ के यहाँ पर एनालिसिस में हार्ड कर दूँ, जैसे कि कई लोग यार कुछ है नहीं इसमें खास एनालिसिस अगर करना है तो आप खुद भी कर सकते हो। तो बस वही उसके लिए क्या करना है, यहाँ पर आपको चैनल पे सब्सक्राइब कर देना है, डेली हमारे Market Analysis वीडियो देखना है जब तक आप सीख नहीं पाते हो तब तक, क्योंकि हमारा हर वीडियो यहाँ पर लर्निंग के लिए रहता है, उसमें कुछ ना कुछ डेली मार्केट रिएक्शन के हिसाब से आपको यहाँ पर कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है। बाकी और भी यहाँ पर चैनल्स पे जाओगे तो वहाँ पर आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी सीखने के लिए, बहुत सारे यहाँ पर बेसिक और प्राइस एक्शन ट्रेडिंग या चार्ट पैटर्न बहुत कुछ है, और भी आगे बहुत सारे कंटेंट आने वाले हैं। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करने कर देना अभी तक नहीं किया तो, और वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो वीडियो को भी आप लाइक कर देना। तो निफ्टी में आज शानदार यहाँ पर मोमेंटम रहा। वन साइड टारगेट की अगर बात करें तो आपको मैंने कहा कि चैनल जब तक नहीं आता है तब तक हमें वहाँ पे ट्रेल करते हुए जाना है, है ना। बाकी स्केल पर हो तो हर एक स्विंग के मतलब ब्रेकआउट के बाद हम यहाँ पर आगे मतलब उसके हिसाब से आगे कंटिन्यू कर सकते हैं। वो पूरा मैंने आपको वहाँ पे डिटेल में समझाया था। टारगेट की बात करें तो एग्जैक्टली वहाँ पर ही हमें एक तो मतलब टारगेट हिट होता हुआ देखने को मिला, और दूसरा क्या वहाँ से मैंने आपको कल कहा था कि रिवर्सल पे ध्यान देना मार्केट में कल जो भी हो, मतलब वहीं से छोटा मोटा भले ही ज़्यादा कोई बड़ा फॉल नहीं, परंतु एक छोटा मोटा वहाँ से रिवर्सल आया। जैसे कि यहाँ पर हमने ओपनिंग के बाद मैंने कहा था कि अगर ओपनिंग कहाँ होती है उसके ऊपर मैटर रहेगा कि रिवर्सल हमें कहाँ पे क्या ढूंढना है, तो वो आपने कल पूरा अगर डिटेल में वीडियो देखा होगा तो आपको पता होगा। तो निफ्टी वालों जिसमें मतलब जिन्होंने यहाँ पर ट्रेड किया, शानदार दिन यहाँ पर रहा होगा। परंतु यहाँ पर बैंक निफ्टी की बात करें तो अच्छा खासा यहाँ पर भी पॉजिटिव देखने को मिल रहा है। एक गैप अप ओपनिंग के बाद छोटा सा फॉल आया और धीरे धीरे करके एक साइडवेज टू पॉजिटिव यहाँ पर इसने भी यहाँ पर अपर साइड रैली बनाई है। तो मेरा यहाँ पर अगर देखूँ तो ज़्यादा मैं अगर मतलब दूसरा ट्रेड यहाँ पर नहीं बनाता तो थोड़ा मेरा जैकपॉट या अच्छा वाला डे यहाँ पर रहता था कि शानदार दिन मेरा रह सकता था। परंतु यहाँ पर क्या हुआ, एक फॉल आया जो कि मैं एक एक्सपेक्टेशन करा उस गैप अप ओपनिंग के बाद मैं सपोर्ट एरिया के आसपास आके वहाँ पे मैं एक रिवर्सल फाइंड करूँ। तो यहाँ पर मैंने एक मतलब सपोर्ट क्रिएट किया और डबल टॉप टाइप यहाँ पर सॉरी डबल बॉटम टाइप यहाँ पर देखने को मिला और उसी के ब्रेकआउट रिटेस्ट के बाद यहाँ पर मैंने ट्रेड बनाया और टारगेट भी मैंने कुछ खास नहीं, परंतु इसी डे हाई के आसपास मतलब ये तीन चार कैंडल में यहाँ पर ही मैंने बुक कर दिया प्रॉफिट। तो एक अच्छा खासा मतलब ये जो स्पाइक आया ना, इसमें ही मेरा मतलब ये समझ लो कि आप अगर इसने यहाँ पर बाय करके अगर आपने यहाँ कहीं छोड़ा होता तो ये पूरा प्रीमियम इसी कैंडल्स में आपको देखने को मिल गया होगा। और दूसरा ये वाले सिनेरियो में तो यहाँ पर मेरे निकल गया। फिर अगर मैं यहाँ पर देख रहा हूँ तो ट्रेड तो यहाँ पर नहीं बना, परंतु ये ब्रेकआउट होने जा रहा था। तो मैं सोच रहा था कि अगर निफ्टी भी आगे जा रहा है वहाँ, क्योंकि वहाँ पर भी एक हायर हाई बन रहा था, तो उसको थोड़ा रेफरेंस में लेके थोड़ा यहाँ पर जल्दी एंट्री ले लिया और बस वही जो ब्रेकआउट रेटेस्ट का वेट नहीं किया तो छोटा सा स्टॉप लॉस यहाँ पर हिट हो गया, क्योंकि मैं समझ गया यहाँ पर ये जो एक रिजेक्शन कैंडल और फिर से ये अंदर आ गया, मतलब रुक नहीं रहा था। तो यहाँ पर जल्दी यहाँ पर एग्जिट कर दिया, मतलब यहाँ पर जो प्रॉफिट बना है वो कहीं ना कहीं मेरा आधा प्रॉफिट यहाँ पर चला गया। तो ठीक ठाक यहाँ पर दिन रहा इस बैंक निफ्टी में, क्योंकि हर दिन भी यहाँ पर आपको मिठाई खाने को लिए नहीं मिलेगी। तो ये चलिए जो भी था आज का जो मतलब सेशन जो भी है यहाँ पर आज हमारा ग्रीन में गया, वो एक बहुत बड़ी बात है, अच्छी बात है हमारे लिए। और आशा भी करूँगा कि आपका भी यहाँ पर आज ग्रीन डे रहा होगा, शानदार दिन रहा होगा। अगर निफ्टी बैंक निफ्टी निफ्टी में जो भी ट्रेड आपने बनाया है, स्टॉक तो आपको कल मैंने दिए थे, एक भी यहाँ पर एक्टिवेट नहीं हुए, सारे यहाँ पर साइडवेज गए हैं, तो स्टॉक में कुछ बना नहीं है। तो अभी चलिए बैंक निफ्टी सॉरी निफ्टी के अगर चार्ट पे आते हैं हम, पाँच मिनट का टाइम फ्रेम है, चलिए उसको पाँच मिनट भी रखते हैं, क्योंकि अभी ज़्यादा में कोई यहाँ पर एक्सपेक्टेशन या ज़्यादा यहाँ पर दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है हमें, और सिंपली बस लेवल्स को यहाँ पर मार्क कर लेंगे, उसी को ब्रेकआउट पे यहाँ पर हमें ट्रेड प्लान करना है, क्योंकि ज़्यादा अभी दिमाग लगाना नहीं है। मंथली एक्सपायरी ख़त्म हुई है, जो बड़ी पोजीशन थी हट गई, तो डेटा कुछ खास यहाँ पर मिलेगा नहीं। एफ आई ए का अगर देखें तो आज तगड़ी बाइंग कुछ देखने को मिल रही है कैश में, तो उसके चलते इतने दिन मार्केट यहाँ पर होल्ड होता हुआ देखने को मिला, और बस वही आपको मार्केट ऊपर जाता हुआ देखने को मिल रहा है। तो कैसे यहाँ पर होल्ड कर रहा है, और आज डेरिवेटिव्स का भी यहाँ पर अच्छा खासा योगदान रहा है मार्केट में। तो आज का अभी डेटा कुछ खास देखने का ज़रूरत नहीं है, नया मंथ चालू होगा, नई मंथली एक्सपायरी आएगी यहाँ पर, और वीक भी ख़त्म हुआ है, और कल छुट्टी भी है, तो कुछ खास है नहीं। बाकी अगर ओवरनाइट या कल कुछ होता है, कुछ न्यूज़ व्यूज़ मिलता है, तो उसका अपडेट आपको मैं टेलीग्राम ग्रुप में दे दूंगा, तो उसके लिए आपको टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन हो जाना है। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, या तो फिर अगर आप वहां से ज्वाइन नहीं हो पाते तो सीधा सर्च करोगे तो वहां पर ग्रुप में देख लेना कि हमारे चैनल का लिंक, वीडियो का लिंक अंदर हो, तभी आप उसमें ज्वाइन होना, क्योंकि बाहर और भी दो तीन ग्रुप है फेक, मैंने रिपोर्ट तो किया था, अगर डिलीट नहीं हुआ है तो फिर आपको देख लेना है, है ना। तो चलिए अभी निफ्टी में क्या है, एक up trend higher high higher low के साथ यहाँ पर स्ट्रक्चर बनाता हुआ जा रहा है। तो अभी क्या है, सीधा ब्रेकआउट ब्रेकडाउन पे यहाँ पर ध्यान रखना है फ्राइडे के लिए। तो अभी यहाँ पर हमारे पास ब्रेकआउट लेवल क्या है, ऑल टाइम हाई, और कुछ नहीं, यहाँ पर चैनल भी है। तो बाय के लिए अगर आपको जाना है, बाय के लिए अगर प्लानिंग करना है, तो बस अभी सिंपल मैं यही कहूँगा कि आप ये जब तक कभी चैनल का ब्रेकआउट देखने को नहीं मिल रहा है हमें, तब तक हमें कोई बाय साइड के लिए प्लानिंग नहीं करना है। अगर साइडवेज ओपनिंग देखने को मिलती है, छोटा मोटा गैप अप ओपनिंग देखने को मिलता है यहीं कहीं, तो फिर मतलब चैनल के अंदर ही यहाँ पर इसके बीच से लेके यहाँ चैनल के बीच में ओपनिंग देखने को मिलती है। तो जब तक चैनल के ऊपर या तो फिर हमें ये ऑल टाइम हाई उन्नीस हज़ार बारह का लेवल जब तक ब्रेकआउट, रिटेस्ट और कंटिन्यू नहीं होता है तब तक हम कोई बाय साइड के लिए प्लानिंग नहीं बनाएंगे, समझ गए। क्योंकि हो सकता है चैनल में है तो यहाँ से फिर से रेसिस्टेंस लेके जो पुराना हमारा रीति रिवाज चालू था यहाँ पर चैनल में घूमने का, तो उसमें फिर से जा सकता है। और एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग रैली यहाँ पर आई है जो वन आवर पे अगर मैं आपको बताऊँ तो नॉन स्टॉप यहाँ पर कंटिन्यू रैली आपको देखने को मिल रही है। तो हो सकता है करेक्शन हमें आता हुआ देखने को मिल सकता है, 900 हो या 900 से भी थोड़ा नीचे और आ सकता है। तो देखते हैं क्या है अभी। तो बाय के लिए मैंने जैसे कि कहा, जब तक ऑल टाइम हाई ब्रेक नहीं होगा तब तक हमें बाय साइड के लिए प्लानिंग नहीं करना है। सेल साइड के लिए क्या है, हमें लोअर सपोर्ट यहाँ पर फर्स्ट सपोर्ट एरिया कौन सा देखने को मिल जाएगा जहाँ पे निफ्टी ने अच्छा खासा यहाँ पर बेस बनाया हो। तो एक ही पॉइंट है अभी फिलहाल रिसेंट तुरंत का वाला कौन सा, यहाँ पर अगर देखें तो यही स्विंग लो हम यहाँ पर पकड़ के चलेंगे 80,944 का, इसके नीचे ही हमें सेलिंग साइड के लिए जाना है। ये ब्रेक हुआ तो यहाँ पर हम सेलिंग साइड के लिए जाएंगे। नेक्स्ट सपोर्ट हमारे पास क्या रहेंगे, सीधा हम ये देख सकते हैं 80,880 और उसके नीचे भी हमारा आज का डे का लो, तो 860 तक हम जा सकते हैं। यहाँ पर 200 EMA भी आप पकड़ के चल सकते हो, मतलब आज के डे का लो अगर ब्रेक होता है तो वहाँ पे हमें गैप फिलिंग वाला सिनेरियो देखने को मिल सकता है। पहले हम यहाँ पर फुल प्रॉफिट बुकिंग करेंगे, बीच में अगर हर्डल में आपको दूँ कि आप चलो रेफरेंस के लिए अगर कोई स्कैल्पिंग करता है तो आप ये बीच में यहाँ पर हर्डल लेके चल सकते हो। 945 यहाँ पर ब्रेक हुआ, 50 भी आप पकड़ के चल सकते हो। तो यहाँ पर ये ब्रेक हुआ, फर्स्ट आके 900, फिर 880 और फिर हम देखेंगे ये डेलो तक, मतलब ये ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ जैसे कि हमने यहाँ पर ये राइड किया वैसे ही यहाँ पर प्लानिंग करना है। बाकी अगर ये ब्रेक हुआ वहाँ पर 200 EMA भी आपको देखने को मिल जाएगा ब्रेक होता हुआ, तो फिर आपको नेक्स्ट 882 का हमें लेवल्स देखने को मिल सकता है। तो समझ गए। अगर मान लो यहीं पर मार्केट नहीं रुकता है तो हम आगे जाएंगे, नहीं तो फिर हो सकता है यहाँ पर ब्रेक का मतलब एक जो वन आवर टाइम फ्रेम के हिसाब से अगर दिखाओ तो ये एक अपसाइड कंटिन्यू रैली आई है हमें देखने को मिल रही है, तो हो सकता है यहाँ से ही एक पुल बैक लेके फिर से वो अपर साइड कंटिन्यू कर सकता है। तो इस लेवल पे थोड़ा हमें ध्यान में रखना है 880 वाला कि हो सकता है वहाँ पे सपोर्ट लेके फिर से बाउंस दे सकता है। तो वहाँ पे हम पहले फुल प्रॉफिट बुकिंग करेंगे, फिर ही हम आगे का यहाँ पर प्लानिंग करेंगे कि अगर मतलब आज के दिन का लो ब्रेक होता है तो। समझ गए प्लानिंग क्या है। बाकी बीच में लेवल्स नीचे किया है वही लेवल हमारे पास पहले चैनल का रेफरेंस लेके चलेंगे कि अगर वहाँ तक नीचे आता है मतलब 80,800 मेरे ख्याल से वहाँ पे हमको मिल जाएगा, तो वहाँ तक हम प्लानिंग कर सकते हैं डाउन साइड के लिए। बाई साइड के लिए तो अभी पता है आपके पास, मतलब हमारे पास यहाँ पर कोई लेवल है नहीं, तो ट्रेलिंग करके चलेंगे। नेक्स्ट 50-50 पॉइंट का हम यहाँ पर टारगेट बनाते हुए चलेंगे, चल सकते हैं मतलब। और बाकी यहाँ पर अगर मैं कहूँ।
अगर ये ऊपर से नीचे आ रहा है तो कहाँ तक, मतलब यहाँ पर अभी फिबोनाची मेरे ख्याल से लगाने का ज़रूरत नहीं है। मतलब यहाँ पर चलिए एक रिट्रेसमेंट के लिए भी अगर प्लानिंग करें, पर स्विंग लो यहाँ पर ये भी पकड़ के चल सकते हैं करंट डे का भी, और यहाँ पर भी अगर देखो ब्रेकडाउन लेवल भी अगर मैं आपको कहूँ कि ये कहाँ से, तो जैसे कि मैंने अभी ये लेवल दिया आपको 950, वही आ रहा है हमारा 38 से लेके 50% रिट्रेसमेंट का। अगर ये ब्रेक होता है तो ही हम वहाँ पे डाउन साइड के लिए देख सकते हैं। मतलब ये जो जोन आपको देखने को मिल रहा है वही गोल्डन रेशियो वाला हमारा जोन है और उसी के बीच में ही हमारा लेवल आ रहा है। तो एक परफेक्ट लेवल है हमारे पास, इसके नीचे हम सेलिंग के लिए जा सकते हैं। बाकी जो लेवल्स आपको मैंने कहा वही हमारे पास बीच में आ रहा है, तो ज़्यादा कुछ है नहीं खास यहाँ पर। बाकी आगे मैं ट्रेल करने की आपको सजेस्ट करूँगा। अभी फ़िलहाल फिबोनाची को ध्यान में लेने का ज़रूरत नहीं है। या तो फिर यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, पिवोट टेबल को यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। अगर पिवोट टेबल आपको वहाँ पे मिल जाता है तो उसको आप टारगेट की तरह भी उसको यूज़ में ले सकते हो। तो ये हो गया हमारा निफ्टी में फ्राइडे के लिए। अभी बैंक निफ्टी में क्या है, बैंक निफ्टी में अभी सीधा लेवल्स यहाँ पर देख लेते हैं, ज़्यादा कोई डिस्कस करेंगे नहीं। लेवल्स की अगर बात करें, देखो buy side sell buy sell planning कहाँ पे करना है। तो आ, सबसे पहले मैं अगर आपको सेलिंग के लिए अगर बता दूं, जैसे कि निफ्टी में कहा रिवर्सल आपको वहाँ पे ढूंढना है, बाय the dip है। अभी फिलहाल बुलिश मार्केट है तो ज़्यादा उतने एग्रेसिव सेलिंग साइड के लिए जाना नहीं है, है ना। तो आपको समझ लेना है चैनल के अंदर आप थोड़ा उसमें एग्रेसिव क्वान्टिटी में काम कर सकते हो, वो भी स्टॉप लॉस के साथ, और अपने रिस्क रिवॉर्ड के हिसाब से आप वहाँ पे प्लानिंग कर सकते हो। तो आ, देखो अभी क्या है, यहाँ पर बैंक निफ्टी में 15 मिनट टाइम फ्रेम यहाँ पर लगा हुआ है। तो सेलिंग साइड की अगर मैं बात करूँ तो सेल कहाँ पे हम प्लानिंग कर सकते हैं। तो सेल के लिए अगर मैं आपको कहूँ कि जो आज का हमारा ब्रेकआउट लेवल कि जहाँ पे हमने ट्रेड यहाँ पर प्लानिंग किया, अगर पाँच मिनट टाइम फ्रेम पे मैं यहाँ पर चले जाऊँ तो वहाँ पर अगर मैं आपको दिखाऊँ जो जो कि एक सपोर्ट भी यहाँ पर अच्छा खासा यहाँ पर लिया, एक दो तीन और मतलब वही तीन बार यहाँ पर अच्छा खासा और ब्रेकआउट लेवल भी हमारा यहाँ पर रहा है, है ना। तो यही हमारा पॉइंट रहेगा सेलिंग के लिए 44,030, और ये स्विंग भी आप पकड़ के चल सकते हो, कौन सा है 44,200, ये 45 टू मतलब 250 यहाँ पर पकड़ के चल सकते हैं। इसके नीचे हम सेलिंग के लिए प्लानिंग कर सकते हैं, एग्रेसिव नहीं करेंगे। यहाँ पर फर्स्ट टारगेट हमारा रहेगा 44,169 का, मतलब आज के दिन का लो और कल का भी यहाँ पर क्लोजिंग पॉइंट भी यहाँ पर मिल रहा है। तो एक अच्छा खासा यहाँ पर सपोर्ट ये रहेगा हमारे पास फ्राइडे के लिए। और ये भी ब्रेक होता है तो फिर हम नेक्स्ट टारगेट हमारे पास रहेगा 44,050 का लेवल। और मोस्ट इम्पोर्टेंट सपोर्ट की जो कहे तो बस वही हमारे पास रह गया कि 44,050 तक की एक्सपेक्टेशन कर रहा हूँ, अगर नीचे आता है तो, और फिर से हमें यहाँ से एक बाउंस फाइंड करना है, मतलब वहाँ से रिवर्सल ढूंढना है। तो ये सेलिंग साइड हो गया। बाय साइड की अगर प्लानिंग करें तो बस वही हमारे पास एक सिंगल लेवल है 44,000, ये अभी आज का 500 पकड़ के चल सकते। कल अगर आपने देखा होगा कि मैंने यही लेवल क्यों दिया और आपने देखा होगा तो उसी के बीच में ही हमें ट्रेड करता हुआ देखने को मिला, क्योंकि यहाँ पर अगर आपने देखा होगा कि यहीं पर ही हमारा मार्केट कल क्लोजिंग हुआ था और आज यहीं मतलब इतने ही रेंज मैंने क्यों दिया, ये समझने वाली बात है कि आपने अगर देखा होगा कि जब भी मैं यहाँ पर कोई रेंज आपको देता हूँ तो उसी के बीच में यहाँ पर मार्केट ट्रेड करता हुआ देखने को मिलता है। तो क्या है लॉजिक, क्या कुछ है वो, उसके लिए आपको मतलब सीखना पड़ेगा, उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, है ना। वो आपको मैं हर एक वीडियो में कुछ ना कुछ यहाँ पर लॉजिक दिखाता रहता हूँ, तो आप रेगुलर देखोगे तो आपको वो समझ में आ जाएगा। तो अभी क्या है, बाय साइड की अगर मैं बात करूँ, अभी ये बीच में लेवल्स की अगर बात करें वही है ना, हाँ वही है। तो बाय की अगर मैं बात करूँ तो देखो आज के दिन का हाई 44,500 के बाद ही मैं वहाँ पर प्लानिंग करूँगा। तो अभी इसी के बीच में नो ट्रेडिंग जोन हमारा रहेगा। बाकी अगर कोई एग्रेसिव ट्रेडर है तो इसके बीच में स्कैल्पिंग ट्रेड यहाँ पर फाइंड कर सकता है, वो वन मिनट तीन मिनट टाइम फ्रेम के हिसाब से मतलब एक स्पाइक यहाँ पर ढूंढना है, बस दस बीस बस वही बस बीस बीस पॉइंट में यहाँ पर काम कर सकता है। बाकी अपने हिसाब से अपने रिस्क रिवॉर्ड के हिसाब से यहाँ पर प्लान करना अपने हिसाब। तो ठीक है, अभी ये थे बैंक निफ्टी और निफ्टी के लेवल्स। तो अभी हम यहाँ पर चलते हैं आके स्टॉक के ऊपर। स्टॉक में कल क्या रहेगा, कहाँ पे हम बाय और सेलिंग का प्लानिंग कर सकते हैं, तो उसके ऊपर नज़र डाल दे डाल लेते हैं। तो सबसे पहला हमारा स्टॉक है यहाँ पर, तो यहाँ अभी कल के लिए हमारा स्टॉक रहेगा britannia इंडस्ट्री। तो देखो अभी यहाँ पर क्या बन रहा है चार्ट फ्रेम, सबसे पहले आपको मैं डेली टाइम फ्रेम से बताता हूँ, बड़े टाइम फ्रेम से लेके छोटे टाइम फ्रेम पे यहाँ पर हम जाएंगे कि कल और आगे भी हम यहाँ पर क्या प्लानिंग कर सकते हैं, तो उसके ऊपर थोड़ा यहाँ पर देखें तो देखो अभी क्या देखने को मिल रहा है। चार्ट को मैं थोड़ा जूम आउट यहाँ पर करके अगर दिखाऊँ तो डेली टाइम फ्रेम पे हमको जो britannia इंडस्ट्री है वो एक अप ट्रेंड में यहाँ पर चालू है, एक हायर हाई हायर लो, मतलब जो अप ट्रेंड का स्ट्रक्चर रहता है बेसिकली उसके हिसाब से यहाँ पर आगे कंटिन्यू कर रहा है। तो ये ठीक है अप ट्रेंड, इसका मतलब बुलिश है, तो लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप इन्वेस्टमेंट अगर करना चाहते हो तो एक अच्छा खासा यहाँ पर स्टॉक स्टॉक है। अगर वीकली कैंडल्स पे अगर देखने जाए तो क्या अभी करंट लेवल पे बाय कर सकते हैं नहीं करते, अगर वो मैं दिखाऊँ तो कंटिन्यू इसने मतलब एक अप ट्रेंड यहाँ पर बनाया हुआ। हाँ मतलब आपको ये जो छोटी मोटी ये परंतु वो स्ट्रक्चर है तो उसको आप इग्नोर कर सकते हैं, क्योंकि ऐसा भी नहीं है कि मार्केट एक सीधी रैली में यहाँ मतलब चलता ही जाएगा। तो देखो अभी अगर आप अगर नई कोई फ्रेश पोजीशन बनाना चाहते हो तो मेरे ख्याल से आपको अभी थोड़ा वेट करना चाहिए। मतलब एक तो करंट लेवल से भी आप बाय कर सकते हो, मतलब यहाँ पर कुछ क्वांटिटी उठा लो, हो सकता है अभी ये और भी ऊपर चला जाए यहाँ से, और बाकी मतलब यहाँ पर कुछ क्वांटिटी आप यहाँ पर एंट्री भी बना सकते हो, बाकी की आप यहाँ पर यहाँ तक एवरेज करके चल सकते हो। मेरे ख्याल से अभी ये थोड़ा यहाँ पर डीप लगाना चाहिए, ये फोर हंड्रेड एट मतलब फोर थाउजेंड एट हंड्रेड के नीचे आना चाहिए, चार हज़ार पाँच सौ, सात सौ, आठ सौ के नीचे आसपास, है ना। तो ये लेवल को आप थोड़ा यहाँ पर ध्यान में रख सकते हो। तो ये वाला एरिया मतलब आपका एवरेज वाला थोड़ा होगा, तो ये तो लॉन्ग टर्म के लिए होगा। अभी इंट्राडे कल के लिए अगर प्लानिंग करना है यहाँ पर britannia में तो हम चले जाते हैं पहले डेली टाइम फ्रेम पे। मैंने जैसे कि दिखाया अप ट्रेंड में यहाँ पर बरकरार है, आगे कंटिन्यू कर सकता है। अभी फ़िलहाल तीन चार दिन से एक ही लेवल्स में मतलब यहाँ पर वो एक ही जगह पर यहाँ पर एक ही रेंज में यहाँ पर घूम रहा है, तो वो तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। स्ट्रक्चर है अप ट्रेंड, एक छोटा सा पुल बैक लगा रहा है तो वो तो चलेगा यहाँ पर, हमें उससे अभी फ़िलहाल कोई मतलब नहीं। इंट्राडे में अगर बात करें तो पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम यहाँ पर लगा चुका हूँ। तो यहाँ पर अभी क्या देखने को मिल रहा है, एक अच्छा खासा इसने मतलब डीप लगाया है इसने। और अभी आप देख रहे हो कि तीन चार दिन से मतलब यहाँ पर अगर देखते हैं हम तो तेईस तारीख के twenty two sorry twenty three June से लेके ये एक ही रेंज में यहाँ पर घूम रहा है। कहाँ से लेके ये पाँच हज़ार अट्ठारह से मतलब पाँच हज़ार बीस से लेके ये चार हज़ार नौ सौ पचास के बीच में यहीं पर ही ये घूम रहा है। तो अभी एक अच्छा खासा मतलब यहाँ पर मौका है कि एक रेंज है यहाँ पर, अगर आप चाहो तो रेंज भी यहाँ पर मार्क करके रख सकते हो। कभी अगर एक रेसिस्टेंट एरिया के आसपास आके ये खड़ा है तो ये अगर ब्रेकआउट देता है तो बहुत ही बढ़िया यहाँ पर इसमें ट्रेड बनेगा हमारा। कहाँ पर, अपर साइड की तरफ। अगर ये मान लो कि इसमें अपर साइड की ओर ब्रेकआउट देता है तो एक शानदार यहाँ पर रैली हमें अपर साइड की देखने को मिल सकती है। तो लेवल कौन सा रहेगा, ब्रेकआउट लेवल, जो कि कभी रेसिस्टेंट के पास भी आके खड़ा है। और एक जो ये ब्रेकआउट वाला जो सीनारियो है, मतलब ये जो अभी ये स्ट्रक्चर बना रहा है ब्रेकआउट, मतलब ब्रेकआउट से पहले एक बार रेसिस्टेंट को टेस्ट किया और फिर से यहीं पे मतलब एक सेकंड अटेम्प्ट यहाँ पर दे रहा है। और मेरे को लगता है कि अभी ये इस टाइम यहाँ पर अगर जाता है ऊपर की साइड कंटिन्यू करता है तो एक ब्रेकआउट स्ट्रॉन्ग कैंडल के साथ आपको ये देखने को मिल सकता है। तो है ना, ये पंद्रह मिनट में आप देख रहे हो। तो ये आपको एक तो मैं आपने मैंने कई बार आपको मेरे वीडियो में यहाँ पर बताया होगा कि ब्रेकआउट हमको दो टाइप को देखने को मिलते हैं, दो टाइप या तीन टाइप के यहाँ पर देखने को मिलते हैं। कैसे कैसे कि मैं आपको कई बार कहता हूँ कि ब्रेकआउट के बाद ब्रेकआउट रिटेस्ट और कंटिन्यू ये आपको वेट करना है, या तो फिर किसी कंसोलिडेशन का मतलब आपके अभी मैं फिर से आपको एक बार रिमाइंड करवा दूँ यहाँ पर कि आप ब्रेकआउट को कैसे यहाँ पर ट्रेड कर सकते हो और आपको कैसे ब्रेकआउट कि कहाँ पे किस टाइप से यहाँ पर एंट्री करनी चाहिए। तो देखो यहाँ पर एक तो तीन टाइप के यहाँ पर ब्रेकआउट होते हैं। तो कैसे कि मान लो कि मार्केट यहाँ से ये स्टॉक ऊपर नीचे नीचे से ऊपर जा रहा है, एक हायर हाई अपना बनाता हुआ, तो अभी यहाँ पर इसके पास ये रेसिस्टेंट एरिया है। तो कई बार क्या होगा, जैसे कि अभी क्या सिनेरियो है वो मैं आपको बताता हूँ कि ब्रेक करने से पहले मतलब फर्स्ट अटेम्प्ट में ये ब्रेक नहीं करेगा, ये रेसिस्टेंट को टच करेगा, फिर थोड़ा हल्का सा नीचे आएगा और फिर आके मतलब एक स्ट्रॉन्ग कैंडल के साथ आपको यहाँ पर ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। और आपने कई बार ऐसा देखा होगा कि रेसिस्टेंट ब्रेक करने के बाद सीधा मार्केट या स्टॉक इंडेक्स में आप कहीं भी ट्रेड करते होगे तो सीधा भागने लगता है और आपको एक मौका देने का मतलब एंट्री लेने का भी आपको मौका नहीं मिलता है, देता नहीं है। तो ऐसा सिनेरियो आपने कई बार देखा होगा। तो आप अगर नोटिस करोगे तो आपको उससे पहले आपको ऐसा कुछ देखने को मिलेगा कि रेसिस्टेंट ब्रेकआउट करने से पहले वो एक अटेम्प्ट करके फिर मतलब एक सेकंड अटेम्प्ट में यहाँ पर वो एक स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट देता है। तो ये हम ये कह सकते हैं कि रेसिस्टेंट मतलब उसको पहले रिटेस्ट किया मतलब अटेम्प्ट और सेकंड अटेम्प्ट में ब्रेकआउट। तो एक आप ऐसे ब्रेकआउट प्लानिंग मतलब यहाँ पर एक सीधी ब्रेकआउट कैंडल में एंट्री ले सकते हो। एक ये हो गया। यहाँ पर अगर आप सीधी ब्रेकआउट कैंडल में अगर एंट्री लेते हो तो यहाँ पर हमारा स्टॉप लॉस कैसे रहेगा। स्टॉप लॉस मतलब जो ये ऐसे इसने स्विंग बनाया, अगर मान लो कि यहीं कल एक कोई कैंडल ब्रेकआउट दे रहा है और वहाँ पे आप एंट्री बना रहे हो तो आप ये स्विंग लो का यहाँ पर स्टॉप लॉस लेके यहाँ पर आगे कंटिन्यू कर सकते हो। परंतु इसमें क्या है, अपना रिस्क रिवॉर्ड यहाँ पर चेक करना होता है। अगर मान लो ऐसा नहीं है कि अगर ऐसा सिनेरियो आपको देखने को मिल रहा है तो एंट्री लेना ही लेना है। अगर आप उसको आपको क्या करना है, काउंट करना है, मतलब अपना रिस्क रिवॉर्ड के हिसाब से। अगर मान लो कि कोई आप ऑप्शन में या कहीं भी एंट्री ले रहे हो कि अगर आप यहाँ पर अगर कुछ भी एक मतलब आप हिसाब लगाना कि अपने रिस्क रिवॉर्ड में अगर बैठता है कि नहीं बैठता है अपना स्टॉप लॉस, तो ही आपको यहाँ पर प्लानिंग करना है। ऐसा नहीं नहीं कि यहाँ पर ब्रेकआउट मिल रहा है तो हम यहाँ पर बाय कर लेंगे, क्योंकि कुछ भी हो यहाँ पर मार्केट में कुछ भी यहाँ पर हंड्रेड परसेंट नहीं हो, होता है। हो सकता है यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग कैंडल के साथ यहाँ पर आपको ब्रेकआउट मिल भी जाए और एक अच्छी खासी यहाँ पर रैली मतलब एक ही कैंडल में यहाँ पर देखने को भी मिल जाएगा। और कई बार क्या होगा, वही कैंडल्स यहाँ पर जैसे ही क्लोज हुआ, मान लो कि यहाँ पर 20-30 पॉइंट का एक ही कैंडल यहाँ पर बन गया और सीधा क्या होगा, दूसरी कैंडल में रेड कैंडल यहाँ पर बना के फिर से ये इसी के अंदर घुस जाएगा और आपका स्टॉप लॉस ले लेगा। तो आपको पहले स्टॉप लॉस अपना रिस्क रिवॉर्ड अगर यहाँ पर बैठता है तो ही आपको यहाँ पर प्लानिंग करना है, ये भी आपको साथ में देखना है। तो ये हमारा एक हो गया फर्स्ट ब्रेकआउट टाइप सिनेरियो। अभी सेकंड कैसा रहता है कि सेकंड अगर देखो कि अगर जैसे कि अभी मैंने कहा कि अब ट्रेंड चालू था, यहाँ पर ये धीरे धीरे करके आया अपने रेसिस्टेंट एरिया के आसपास आया और क्या होगा कि ऐसे ही कोई मतलब होल्ड वोल्ड किया किए बिना रेसिस्टेंट के पास आए, मतलब यहाँ पर अगर सीधा हमें ब्रेकआउट देखने को मिलता है, मतलब एक हायर हाई हायर लो ऐसा स्ट्रक्चर चालू था, रेसिस्टेंट आने से पहले ही मतलब कुछ भी यहाँ पर सिग्नल विग्नल दिए बिना ही ऐसे ही ये सीधा भागते हुए आता इसको ब्रेक करके ऊपर निकल जाता है। और फिर हमें क्या करना है, सिंपली यहाँ पर इसमें एंट्री नहीं बनाना है, परंतु इसमें रिट्रेस का वेट करना है कि ये जो ब्रेकआउट हमें रेसिस्टेंट हमारा यहाँ पर था और रिट्रेसमेंट का मतलब एक सिंपल अगर थियरी के हिसाब से और रूल्स के हिसाब से अगर देखने जाए तो जो ब्रेकआउट कैंडल या जो भी ब्रेकआउट एरिया है हमारा, उसका अगर 50% भी यहाँ पर रिट्रेसमेंट हमें मिल जाए तो वहाँ पर हम एंट्री प्लानिंग कर सकते हैं। तो हम क्या कर सकते हैं कि अगर मान लो यहाँ स्ट्रॉन्ग ऐसा ब्रेकआउट देखने को मिला तो हमें और कुछ नहीं, रिट्रेसमेंट का यहाँ पर वेट करना है। तो इसमें अभी क्या है, देखो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप सीधे रिट्रेसमेंट पे, मतलब यहाँ पर अगर नीचे जा रहा है तो आप सीधा यहाँ पर एंट्री मत बना लो। आपको अगर आप नए ट्रेडर्स हो, एक्सपीरियंस वाले नहीं हो, तो फिर आपको एक ब्रेकआउट रिटेस्ट और ऐसे कंटिन्यू होने के बाद ही आपको यहाँ पर प्लानिंग करना है। कैसे कि फिर से अगर ये स्विंग हाई ये ब्रेक करने जा रहा है तो ही आपको यहाँ पर प्लानिंग करना है। ये आपका स्टॉप लॉस बनेगा और यहाँ पर आपका एंट्री बनेगा। तो आप ऐसे कर सकते हो अगर बिगिनर्स ट्रेडर हो, नए ट्रेडर हो तो। बाकी अगर जो एक्सपीरियंस वाले ट्रेडर है वो कुछ लोग यहाँ पर अगर मान लो कि वो दस लोट यहाँ पर या दस क्वांटिटी यहाँ पर बाय करना चाहते हैं तो वो क्या करेंगे, दो तीन यहाँ पर बाय कर लेंगे, चार पाँच या फिर पाँच यहाँ पर बाय कर लेंगे। फिर ये ब्रेकआउट हुआ कंटिन्यू करता है तो बाकी की क्वांटिटी वो यहाँ पर ऐड कर देंगे। तो ये टाइप का कुछ यहाँ पर रहता है। तो ये हमारा सेकंड हो गया ब्रेकआउट टाइप, आप ऐसे भी यहाँ पर प्लानिंग कर सकते हो। अभी तीसरा क्या रहता है कि मान लो कि अभी ये एक अप ट्रेंड चालू था यहाँ पर, ये हमारा बॉक्स का अपर लाइन ये रेसिस्टेंट है, तो यहाँ पर क्या बनेगा कि एक मान लो कि ये मार्केट मतलब ऊपर आया अपना हायर हाई स्ट्रक्चर बनाता हुआ रेसिस्टेंट एरिया के आसपास आके ये यहीं पर ही कंसोलिडेशन करने लगेगा। मतलब ऊपर नीचे जिगजैग यहाँ पर इंट्राडे अगर आप कर रहे हो तो आधा घंटा, एक घंटा, जो भी डेढ़ घंटा या पूरा दिन भी यहाँ पर ऐसे करता। डेली टाइम फ्रेम पे देखोगे तो तीन चार दिन या हफ्ता भर पूरा दिन कंसोलिडेशन करेगा। कई बार एक एक महीना, दो दो महीने तक यहाँ पर ऐसे चले जाता है कंसोलिडेशन में। तो आपको बस वही का यहाँ पर वेट एंड वॉच करना है, आपको और कुछ नहीं। या तो फिर एक रेसिस्टेंट मार्क लो या तो फिर आप ऐसा एक छोटा सा यहाँ पर बॉक्स बना लो और बॉक्स का जब भी ब्रेकआउट मिलता है तो एक अच्छी खासी मतलब आप सीधी ब्रेकआउट कैंडल पर भी आप यहाँ पर प्लानिंग कर सकते हो एंट्री का। मतलब ये यहाँ पर सीधी ब्रेकआउट कैंडल यहाँ पर आपको जो भी यहाँ पर मिल रही है उसमें एंट्री बना लो और ये जो कंसोलिडेशन का लोअर एरिया जो है उसका वो आपका स्टॉप लॉस रहेगा। तो एक ऐसे भी आप प्लानिंग कर सकते हो। इसमें दूसरा ब्रेकआउट के बाद एक छोटा सा 50% रिट्रेसमेंट या जो भी है छोटा मोटा रिट्रेसमेंट आता है वो उसके बाद भी आप यहाँ पर प्लानिंग कर सकते हो। तो ऐसे यहाँ पर देखने को मिल सकता है। तो ये जो अभी सिनेरियो है आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे यहाँ पर आपको प्लानिंग करना है। हालांकि अभी वीडियो थोड़ा लंबा बन रहा है तो उसमें मेरे को कोई दिक्कत नहीं है। आपको अगर कुछ सीखने को मिल रहा है, आपको कुछ नॉलेज आपका बढ़ रहा है यहाँ पर और आप यहाँ पर अच्छा खासा यहाँ पर एक पैसा बना सकते हो जिसकी मदद से, तो फिर वीडियो मेरे को लंबा करने का ज़्यादा बोलने में कोई दिक्कत नहीं है। परंतु आपको क्या करना है यहाँ पर और कुछ नहीं, वीडियो को लाइक कर देना अच्छा लग रहा है तो, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्तों को भी शेयर करना ताकि उनको भी ये हेल्प हो, सीख पाए मार्केट। तो यहाँ पर क्या है, अभी ये ब्रेकआउट पे आप यहाँ पर एंट्री ले सकते हो। अभी टारगेट क्या रहेगा हमारे पास, एक तो फर्स्ट टारगेट हमारे पास देखो छोटा सा है, हालांकि अगर दस रुपया है छोटा तो कुछ नहीं है, बीस रुपये के ब्रेकआउट मिल रहा है और दस रुपये पे यहाँ पर मतलब पैंतीस पंद्रह रुपये का ये टारगेट है। फर्स्ट टारगेट हम ये लेके चल सकते हैं। यहाँ पर अभी आपको कैसे एंट्री लेना है समझ में आ गया होगा। अभी कौन से टाइम फ्रेम पे भी आपको एंट्री लेना है वो भी आपको यहाँ पर पता होना चाहिए। अगर चाहो तो आप यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन भी यहाँ पर बना सकते हो, परंतु ट्रेंड लाइन मेरे ख्याल से फ़िलहाल यूज़ कर सकते हो, एक्सपीरियंस ट्रेडर हो तो, है ना। आ, इसको कैसे यूज़ करना है वो भी आपको यहाँ पर पता होना चाहिए। तो यहाँ से भी मतलब एक ट्रेंड लाइन बहुत ही अच्छी खासी यहाँ पर बन रही है। ये कौन सा स्टॉक है, britannia. तो आप इसको ट्रेंड लाइन के हिसाब से भी यहाँ पर आप आगे प्लानिंग कर सकते हो। यहाँ पर अगर मैं ट्रेंड लाइन भी आपको ड्रॉ करके दूँ तो देखो ये ट्रेंड लाइन हो गया। ट्रेंड लाइन के ब्रेकआउट के बाद भी आप यहाँ पर प्लानिंग कर सकते हो, मतलब एक सीधी ब्रेकआउट पे आप यहीं पर एंट्री बना लो, बाकी एंट्री यहाँ पर कंटिन्यूएशन में आप आगे प्लानिंग कर सकते हो। तो एंट्री पॉइंट हमारा कौन सा हो गया, पाँच हज़ार बीस का। फर्स्ट टारगेट हमारा रहेगा ये पाँच हज़ार पैंतीस का, मतलब वो फाइव थाउजेंड थर्टी फाइव का। और आगे नेक्स्ट टारगेट हमारे पास रहेगा ये फिफ्टीन हंड्रेड फिफ्टी थ्री का ये नेक्स्ट टारगेट। और उससे भी आगे अगर और बुलिश मोमेंटम देखने को मिलता है तो आपके पास ये नेक्स्ट रेसिस्टेंट ये देखने को मिलेगा। अगर मान लो कि कई बार ऐसा होता है, अगर आपने देखा होगा मैंने कई बार आपको स्टॉक यहाँ पर दिए है ट्रेडिंग के लिए, नेक्स्ट डे के लिए अगर आपने हमने यहाँ पर प्लानिंग किया है, परंतु क्या होता है कि कोई मोमेंटम नहीं आता और इसी के बीच में यहाँ पर ट्रेड करता रहता है, कोई ब्रेकआउट देखने को नहीं मिलता है। तो उसको आप और कुछ नहीं, अगले दिन भी यहाँ पर आप प्लानिंग कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि ये कोई खाने की चीज़ नहीं है कि अगर आज हमने नहीं खाया तो इसको कल नहीं खा सकते, इसको फेंक देना है। लेवल्स यहाँ पर वही के वही रहेंगे। हाँ, हो सकता है थोड़ा न्यूज़ व्यूज के चलते या जो भी हमने यहाँ पर आज का, अगर मान लो कि आज मैंने इसको एनालिसिस कर रहा हूँ तो यहाँ पर मैंने कुछ डेटा देखा होगा या स्ट्रक्चर, चार्ट पैटर्न स्ट्रक्चर देखा होगा, तो थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है, परंतु लेवल्स वहाँ पे हमारे पास वही रहे रहेंगे। स्ट्रेंथ में थोड़ा फर्क पड़ सकता है, तो उसके हिसाब से आप वहाँ पे प्लानिंग कर सकते हो। तो ये हो गया हमारा ग्रासिम का, ग्रासिम का सॉरी britannia का। इसके ऊपर हम बाय प्लानिंग कर सकते हैं। सेलिंग के लिए तो देखो जब तक इसको ये ब्रेक नहीं करता है, लोअर एरिया हमारा कौन सा है, ये four thousand nine hundred eighty three का लेवल ये ब्रेक डाउन हो करता है तो ही हम यहाँ पर सेलिंग ट्रेड के लिए यहाँ पर प्लानिंग कर सकते हैं। और एक्सपेक्टेशन करूँगा कि फिर से अपने लोअर एरिया के आसपास आएगा, जो कंसोलिडेशन कर रहा है उसके नीचे यहाँ तक आ सकता है अपने डोलो डे लो के एरिया के आसपास। तो ये रहेगा britannia में जो हम एक कल के दिन मतलब कल फ्राइडे हो रहा है और उसके आगे भी यहाँ पर हम अगर मान लो कल ब्रेकआउट नहीं मिलता है तो उसके अगले दिन भी हम यहाँ पर प्लानिंग कर सकते हैं। तो अभी चलते हैं, ये हो गया हमारा britannia का। नेक्स्ट स्टॉक है हमारा ग्रासिम। तो यहाँ पर अभी ग्रासिम में अगर बात करें, ग्रासिम इंडस्ट्री जो जिसमें हम कल प्लानिंग कर सकते हैं, कल फ्राइडे हमारा हो रहा है, डेट हो रहा है तीस जून, तीस जून को इसमें हम क्या प्लानिंग कर सकते हैं। और सबसे पहले डेली टाइम फ्रेम पे अगर नज़र डालें कि उसमें क्या चल रहा है और आगे भी हम क्या कर सकते हैं। अगर मान लो तीस जून को अगर किसी को और भी स्विंग पोजिशनल ट्रेड बनाना है तो वो व्यू क्या रहेगा डेली टाइम फ्रेम पे, उसके ऊपर अगर नज़र डालें तो यहाँ पर तो अभी फ़िलहाल कोई स्ट्रक्चर मेरे को यहाँ पर कोई क्लियर खास दम नहीं दिख रहा है इसमें। डेली टाइम फ्रेम पे, वीकली पे अगर कुछ नज़र डालें कि क्या हुआ था पहले, तो देखो वीकली टाइम फ्रेम पे थोड़ा यहाँ पर क्लियर हुआ है। स्ट्रक्चर की अगर बात करें यहाँ पर तो अभी एक साइडवेज मार्केट यहाँ पर मतलब साइडवेज यहाँ पर चल रहा है ग्रासिम स्टॉक, जो कि एक स्ट्रॉन्ग रैली अपसाइड यहाँ पर देखकर देने के बाद मतलब कि बहुत ही बड़ी बुल रैली यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये कोई नॉर्मल रैली नहीं है, बहुत ही बड़ी स्ट्रॉन्ग रैली है ये। तो एक स्ट्रॉन्ग रैली के बाद जो कि एक स्टॉक को करना चाहिए अच्छे खासे मतलब वैल्यूएबल स्टॉक को यहाँ पर करना चाहिए कि एक रैली के बाद उसको अभी थोड़ा आराम करना चाहिए, कंसोलिडेशन करना चाहिए और वो यहाँ पर कर रहा है या तो फिर ये कर चुका है कब से। मतलब आप देखोगे कि अगर ये 2021 से लेकर अभी तक बहुत ही रेंज बढ़ी है, परंतु ये अभी तक इसमें कंसोलिडेशन कर रहा है। अभी वो हो सकता है अभी ये आने वाले टाइम ये अभी आके हमें ब्रेकआउट दे सकता है डेली टाइम लॉन्ग टर्म के लिए। एक अभी मेरे ख्याल से ये बहुत ही बढ़िया स्टॉक बनने वाला है और ये जब भी ब्रेकआउट करेगा तो ये ज़बरदस्त यहाँ से भागने वाला है मेरे ख्याल से। मतलब ये जो स्ट्रक्चर आपको देखने को मिल रहा है और यहाँ पर अगर देखें तो इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर भी यहाँ पर एक जो कि एक बुलिश पैटर्न है, चार्ट पैटर्न स्ट्रक्चर है ना। इंडिकेटर की बात करें तो 200 ईएमए के ऊपर है तो बहुत ही अच्छी बात है। यहाँ पर बुलिश स्टॉक है, 20 ईएमए के ऊपर भी बार बार यहाँ पर अभी देखें तो एक लोअर हाई स्ट्रक्चर भी बना रहा है और ब्रेकआउट भी यहाँ पर मेरे ख्याल से अभी ये कुछ टाइम ये दे सकता है। यहाँ पर एक कंसोलिडेशन ये बहुत टाइम यहाँ पर किया है तो हमारे पास ब्रेकआउट लेवल इसी पॉइंट से हम यहाँ पर ढूंढ सकते हैं 18,000 मतलब वन देख रहे हो ना 1836 के ऊपर आप यहाँ पर प्लानिंग कर सकते हो। जो वन थाउजेंड 836 के ऊपर आप यहाँ पर प्लानिंग कर सकते हो। यहाँ पर अट्ठारह सौ चौरासी, कुछ ज़्यादा फर्क नहीं है, ये रेंज के बाहर आप इसी रेंज में यहाँ पर प्लानिंग कर सकते हो लॉन्ग टर्म के लिए। परंतु अभी डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से अगर मैं बात करूँ, जो कोई स्विंग विंग यहाँ पर पोजिशनल बनाना चाहता है तो मेरे ख्याल से यहाँ पर कुछ खास है नहीं, जिगजैग यहाँ पर चल रहा है, तो अभी फ़िलहाल इसको इग्नोर करना चाहिए। परंतु इंट्राडे की अगर बात करें तो इंट्राडे में यहाँ पर बहुत कुछ अच्छा खासा बन रहा है। इसको मैंने चूज़ किया था, एक तो लॉन्ग टर्म के लिए एक बहुत ही बढ़िया है, और इंट्राडे की अगर बात करें तो यहाँ पर स्ट्रक्चर भी एक अच्छा खासा यहाँ पर बन रहा है कि एक फॉल के बाद, बहुत ही बढ़िया फॉल के बाद फिर से अपना हायर हाई हायर लो यहाँ पर बनाता हुआ ऊपर की ओर ये निकल रहा है। तो इंट्राडे में देखो कुछ खास यहाँ पर डेटा ऐसा कुछ है नहीं, परंतु एक ट्रेड हमारा अच्छा खासा यहाँ पर एक स्कैल्पिंग ट्रेड कहो या यहाँ पर इंट्राडे के लिए मतलब अपना बहुत ही बढ़िया एक शानदार ट्रेड यहाँ पर देखने को मिल सकता है, इसमें बन सकता है हमारा फ्राइडे के दिन। तो क्या है इसमें स्ट्रक्चर, जैसे कि मैंने कहा पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पे हायर हाई हायर लो या बनाता हुआ ऊपर जा रहा है। तो यहाँ पर क्या है अभी सिंपल और कुछ नहीं, ये 1747 के ऊपर अगर ब्रेकआउट मिल रहा है देखने को तो हम यहाँ पर बाय साइड के लिए लेके चल सकते हैं। यहाँ पर फर्स्ट टारगेट की अगर बात करें तो हमारे पास ये वाला स्विंग रहेगा 1754 का, 1754 का हम यहाँ तक के प्लानिंग बना सकते हैं बाइंग साइड के लिए यहाँ। और ये भी अगर मान लो कि ब्रेकआउट करता है तो इसके आगे हमें बहुत ही बड़ी शानदार रैली देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट हमें अगर बात करूँ तो छः पॉइंट सात रुपये का और टा, टारगेट, और यहाँ इसके आगे फिर हमें एक नॉन स्टॉप यहाँ पर बीस रुपये की रैली देखने को मिल सकती है। तो इन लेवल्स पे आप यहाँ पर ध्यान बना के रख सकते हैं। बाकी सेलिंग के लिए अगर बात करूँ तो एक अच्छी खासी इसने स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन कैंडल यहाँ पर बनाई है, जो कि एक मतलब ब्रेकआउट के बाद एक रैली दी अपसाइड और फिर से एक पुल बैक रिट्रेसमेंट लिया और वहीं से फिर से वो अपर साइड जाने के लिए तैयार है, जो कि एक 200 ईएमए के ऊपर एक अच्छा खासा यहाँ पर सपोर्ट भी बना चुका है और ब्रेकडाउन फेलियर देखा गया, मतलब एक अच्छा सीनारियो है यहाँ पर इंट्राडे के हिसाब से। बाकी डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से ज़्यादा कुछ है नहीं, वीकली पे मैंने आपको बता दिया, लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही बढ़िया है यहाँ पर। अभी करंट लेवल पे भी आप यहाँ पर बाय कर सकते हो, बाकी ब्रेकआउट के बाद बाकी आप वहाँ पे एवरेज कर सकते हो। यहाँ पर सेलिंग की अगर बात करूँ तो 1733 के लेवल के नीचे ही आप यहाँ पर प्लानिंग कर सकते हैं, है ना, जो कि एक अच्छा खासा यहाँ पर सपोर्ट है। इसको आप एक जोन की तरह भी यहाँ पर एक मार्क कर सकते हो। थोड़ा मतलब चार पाँच रुपये का, तीन रुपये का ये जोन है यहाँ पर, इसके नीचे आपको एक अच्छी खासी भी यहाँ पर रैली देखने को मिल सकती है। तो ये हो गया तीस रुपये, मतलब बीस रुपये का एक नॉन स्टॉप यहाँ पर टारगेट देखने को मिल सकता है। अगर ये ब्रेक हुआ तो फिर मतलब सेलिंग के लिए भी ये बढ़िया, बहुत ही बढ़िया बन रहा है। फिलहाल अभी इसको हमें ब्रेकआउट के ऊपर ध्यान देना है। यहाँ पर जिस साइड भी ब्रेकआउट मिलता है उस साइड आप यहाँ पर प्लानिंग कर सकते हो। तो ये हो गया हमारा ग्रासिम का। कल आप कैसे प्लानिंग कर सकते हो और इसके हिसाब से आप वहाँ पे प्लानिंग कर सकते। तो अभी चलते हैं नेक्स्ट स्टॉक की ओर। तीसरा स्टॉक रहेगा हमारा हिंडाल्को। हिंडाल्को में हमारा देखिए तो फ्राइडे को क्या प्लानिंग रहेगा, सबसे पहले मैं अगर बताऊँ तो डेली टाइम फ्रेम पे क्या चल रहा है, अगर वहाँ पे अगर कुछ पोजिशनल ट्रेड बन रहा है तो वो भी मैं आपको यहाँ पर बताऊँगा। तो उसके ऊपर अगर नज़र डालें तो हिंडाल्को में वैसे मैं पहले भी कुछ मार्क करके रखा है, इसको मैं बहुत टाइम पहले भी यहाँ पर ट्रैक कर रहा था। तो डेली टाइम फ्रेम पे अगर हम देखते हैं यहाँ पर तो एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल यहाँ पर बना हुआ है, बहुत ही बढ़िया फॉल के बाद अभी एक कंसोलिडेशन कर रहा है। और स्ट्रक्चर की बात करें तो ये बुलिश यहाँ पर मेरे ख्याल से ब्रेकआउट देना चाहिए। अगर यहाँ पर अगर देखें तो एक लोअर हाई फॉर्मेशन बनाता हुआ सिमेट्रिकल ट्रायंगल भी है, तो हो सकता है यहाँ पर अपर साइड अगर ब्रेकआउट देता है तो एक बहुत ही बढ़िया यहाँ पर स्विंग ट्रेड हमारा यहाँ पर बन सकता है, जो कि एक ट्रायंगल के बाद यहाँ पर लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म के लिए भी ये बहुत ही बढ़िया है, आ, है ना। तो आप इसको ऐसे यूज़ कर सकते हो डेली टाइम फ्रेम में, और ऑप्शन में करना है फ्यूचर में करना है, वो आप अपने हिसाब से यहाँ पर प्लानिंग कर सकते हो। तो ये लेवल को आप ध्यान में रख सकते हो, ट्रायंगल एक तो बना के रखो, या तो फिर यहाँ पर यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो 433 अगर इसके ऊपर ब्रेकआउट मिलता है तो एक स्विंग ट्रेड हमारा यहाँ पर बनेगा, जो कि हमें यहाँ पर 450 तक लेके चल सकता है। और उसके आगे तो भाई साहब बहुत ही बढ़िया शानदार रैली देखने को मिलेगी। तीस रुपये का टारगेट, तीस से लेके यहाँ पर अगर देखें तो पचास रुपये का टारगेट हमारा आगे निकल के आ रहा है डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से। तो अभी चलते हैं हम इंट्राडे कल फ्राइडे को कैसे प्लानिंग कर सकते हैं वो देख ले। अगर यहाँ इसमें तो हिंडाल्को में अगर बात करें तो वही जो एक मतलब इसका थोड़ा फॉल चल रहा था, डाउन ट्रेंड यहाँ पर चल रहा था, अभी फिर से स्ट्रक्चर ब्रेक करते हुए अपर साइड की ओर वो निकल रहा है, एक higher high higher low structure बनाता हुआ। और अभी कल की अगर बात करें लास्ट ट्रेडिंग सेशन में तो एक अच्छा खासा पूरा दिन यहाँ पर कंसोलिडेशन इसने किया है। तो अभी इसमें और क्या करना है, और कुछ नहीं है, आप बस एक रेंज मार्क कर लो। अगर एक रेंज के बाहर निकल रहा है कि इसमें हमें अच्छी खासी यहाँ पर रैली देखने को मिल सकती है, मतलब एक रेंज भी है यहाँ पर अगर, और दूसरा भी और मैं आपको कुछ दिखाऊँ तो एक अच्छा खासा यहाँ पर मतलब जो स्ट्रक्चर ब्रेक करने वाली जो बात मैं अभी आपको कहा कि जो डाउन ट्रेंड वाला चालू था, इसने एक मतलब लास्ट स्विंग हाई यहाँ इसने ब्रेक करके अपर ट्रेंड यहाँ पर स्टार्ट किया। तो इसके ब्रेकआउट के बाद हमें एक अच्छी खासी यहाँ पर रैली देखने को मिल सकती है। लेवल्स कौन सा है हमारा, ये 420 के ऊपर, 21 के ऊपर, और इसके ऊपर सस्टेन करता है, ब्रेकआउट देता है, 10 मिनट या आधा घंटा यहाँ पर सस्टेन होता है, ब्रेकआउट रिटेस्ट होता है, तो हम यहाँ पे आगे प्लानिंग कर सकते हैं और एक बहुत ही शानदार रैली देखने को मिल सकती है, जो कि हमें लेके जाएगा आ, मतलब ये 21 के ऊपर चार रुपये का यहाँ पर बहुत ही बढ़िया टारगेट हमारा बन सकता है इसमें, है ना। तो एक इंट्राडे के हिसाब से मतलब एक बहुत ही अच्छे खासे यहाँ पर रैली देखने को मिल सकती है। मतलब कितना हो गया ये एक वन परसेंट का टारगेट मतलब करीबन उसके आसपास कुछ बन रहा है, तो एक बहुत ही शानदार। और अगर ये भी ब्रेक कर दिया तो इसके आगे फिर ये यहाँ तक नहीं रुकने वाला है और चार रुपये का हमें यहाँ पर टारगेट नेक्स्ट देखने को मिल सकता है। तो ये हो गया हमारा हिंडाल्को का। बाकी अगर डाउन साइड की और अगर ब्रेक डाउन करता है तो ये 200 हंड्रेड ई एम ए और मतलब लेवल अगर बात करें तो 480 के नीचे हम यहाँ पर प्लानिंग कर सकते हैं। फ्राइडे को अगर इसके नीचे ब्रेकडाउन देखने को मिला तो हमारा फर्स्ट टारगेट रहेगा यहाँ दो रुपये का, फोर हंड्रेड सिक्सटी का, और ये ब्रेक हुआ तो फिर हमारा और दो रुपये का यहाँ पर मतलब चार रुपये का रेंज रहेगा। नीचे हम बस और ये लोअर एरिया यहाँ पर पकड़ते हुए जाना है और ये भी ब्रेक हुआ तो एक अच्छा खासा फिर आ, देखते हैं यहाँ पर और कुछ खास तो है नहीं, दो दो रुपये का यहाँ पर ट्रेल करके हुए आगे हम चल सकते हैं। डाउन साइड के लिए फिर स्ट्रॉन्ग मोमेंटम यहाँ पर देखने को नहीं मिल रहा है फिलहाल। तो हिंडाल्को में आप ऐसे प्लानिंग कर सकते हो, डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से स्विंग में कैसे लेके जाना है वो भी मैंने आपको बता दिया, और कल इंट्राडे भी प्लानिंग करना है तो आपको कैसे प्लानिंग करना है वो भी आपको मैंने यहाँ पर बता दिया। इन लेवल्स पे आप यहाँ पर प्लानिंग कर सकते हो। तो बस ये हो गया हमारा आज के इस वीडियो में हिंडाल्को का, और निफ्टी और बैंक निफ्टी में कैसे प्लानिंग करना है वो पूरा मैंने आपको यहाँ पर समझा दिया। और वीडियो आप अभी तक देख रहे हो तो वीडियो को आप लाइक कर देना, और चैनल पर नए हो तो चैनल को भी आप यहाँ पर सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्तों को भी शेयर करना।